नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Sky Educare पर, और इस समय मैं हूं आपके साथ sk katariya. तो प्यारे साथियों, सामाजिक अध्ययन या पर्यावरण अध्ययन की शिक्षण विधियां हम पढ़ रहे थे। वीडियो के पिछले कुछ भागों में मैंने आपको ये बताया कि सामाजिक अध्ययन क्या है, सामाजिक अध्ययन किसे कहते हैं, और कक्षा कक्ष की प्रक्रियाओं की बात हम कर चुके हैं। अब हम इसकी एक एक विधि को पढ़ना प्रारंभ करते हैं। तो पर्यटन विधि के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं, जो कि सामाजिक अध्ययन या पर्यावरण अध्ययन दोनों के रूप में आपको पढ़ना है। यदि आप लेवल फर्स्ट की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको पर्यटन विधि को विस्तृत पढ़ना होगा, और यदि आप लेवल टू sst के विद्यार्थी हैं तब भी आपको इस विधि को ध्यानपूर्वक पढ़ना होगा, क्योंकि सामाजिक अध्ययन या पर्यावरण अध्ययन दोनों की शिक्षण विधियां कॉमन ही होंगी। तो आप इन विधियों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और समझें। कमेंट में यह नहीं लिखें कि सर ये लेवल फर्स्ट के लिए है या लेवल सेकंड के लिए, ये दोनों के लिए समान रूप से परीक्षा की दृष्टि से उपयोगी है। तो प्रारंभ करते हैं पर्यटन विधि को। ध्यानपूर्वक आप इसको समझिएगा, और मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, और इसमें आपको सारी चीज़ें एग्जाम की दृष्टि से जो भी महत्वपूर्ण हैं, जो भी फैक्ट हैं, वो सारे बताए जाएंगे कि किस तरह से इस विधि से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पर्यटन विधि जो है ये सामाजिक अध्ययन की या पर्यावरण अध्ययन की सबसे महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है, इसलिए आप इस विधि को ध्यानपूर्वक जरूर पढ़ें, और मैं पूरा प्रयास करूंगा कि आप इसे अच्छे ढंग से समझ पाएं। तो चलिए, सो डियर फ्रेंड्स, हम पहुंच गए हैं पर्यटन विधि में, और ये एक ऐसी विधि है जो बहुत ही आसानी से आपको याद हो जाएगी, क्योंकि बहुत ही सरल है और इसमें बहुत ही अच्छी जानकारी आपको मिलेगी। रुचिपूर्ण ये विधि है, और इस विधि से शिक्षण कार्य करवाए जाने पर बच्चों को जो ज्ञान मिलता है वो स्थायी हो जाता है और कभी भी नहीं भूलने वाला अनुभव प्राप्त होता है, क्योंकि ये विधि ही ऐसी है। इसीलिए ये सामाजिक अध्ययन या पर्यावरण अध्ययन की महत्वपूर्ण विधि मानी गई है। तो आपको भी इस विधि में इतना खो जाना है कि जब आप ये वीडियो देखकर उठें तो आपको ये लगे कि कमाल है, मुझे तो ये विधि पूरी अच्छी तरह से याद हो गई। आपको किसी भी कार्य में जब करते हो किसी भी कार्य को तो उसके अंदर खो जाना चाहिए आपको। उस, उस कार्य को करने के पीछे आपका पागलपन इतना होना चाहिए कि आप उसको पूरी तन्मयता के साथ करें। अगर आपने एक बार ठान लिया कि मुझे ये कार्य करना है तो उसका चाहे अंजाम कुछ भी हो, उसका रिजल्ट कुछ भी हो, आपको पागलपन के एक हद तक जाने की आवश्यकता होती है, तब आप उस कार्य को अच्छे ढंग से कर पाएंगे। तो पर्यटन विधि जो है ये एक बहुत ही रोचक विधि है, और इस विधि में सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है? प्रत्यक्ष ज्ञान देने के सिद्धांत पर आधारित है।
यानी कक्षा की चार दीवारी में आपको बांध के नहीं रखा जाता, आपको शिक्षक के द्वारा एक टूर पे लेके जाया जाता है और वहां पर आपको प्रत्यक्ष ज्ञान दिया जाता है, आपको शहर दिखाया जाता है, उसमें महत्वपूर्ण जो पुराने स्मारक हैं, जो भी युद्ध लड़े गए हैं या जो भी किले हैं, वो सारे आपको साक्षात दिखाए जाते हैं। आपकी विषय वस्तु से संबंधित सामग्री आपको सामने प्रत्यक्ष दिखाई जाती है और उनका वर्णन किया जाता है। तो प्रत्यक्ष विधि छात्रों को प्रत्यक्ष ज्ञान देने के सिद्धांत पर आधारित है। ठीक है, इस विधि में छात्रों को चार दीवारी के नियंत्रण नियंत्रित वातावरण में शिक्षा ना दे करके स्थान स्थान पर घुमाकर शिक्षा दी जाती है, जिससे ज्ञान स्थायी होता है और परमानेंट हो जाता है आपकी मेमोरी के अंदर। पर्यटन के द्वारा बच्चे स्वयं प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त करने का अवसर प्राप्त करते हैं। सपोज that मैं आपको बताता हूं कि ताजमहल आगरा में है, हवा महल जयपुर में है और आपको उसकी फोटो दिखाते हैं, तो आप उतना अच्छा अनुभव नहीं कर पाएंगे जितना आप ताजमहल को सामने प्रत्यक्ष देख के अनुभव करते हैं और सीखते हैं, उसकी बनावट को देखते हैं, उसके स्ट्रक्चर को देखते हैं। अगर आपको ताजमहल या हवा महल को पास से दिखाया जाए या फोटो दिखाया जाए, उसमें बहुत अंतर होता है। तो पर्यटन विधि में प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त करने का अवसर मिलता है। प्रश्न ये पूछा जाए कि कौन सी विधि में छात्रों को प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त करने का अवसर मिलता है, तो आपको याद रखना है पर्यटन विधि में ये अवसर प्राप्त करने का मौका मिलता है। चलिए, तो यहां पर आपको तीन पॉइंट याद रखने हैं कि प्रत्यक्ष ज्ञान देने के सिद्धांत पर आधारित है, स्थान स्थान पर घुमाकर शिक्षा दी जाती है और प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त करने का अवसर बच्चों को मिलता है। दोस्तों, किसी भी पर्यटन या भ्रमण का आयोजन करने के लिए एक रणनीति की आवश्यकता पड़ती है। मान लीजिए आप घूमने जा रहे हैं तो आपको कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी और आपको कौन-कौन से स्थान पर घूमने जाना है। तो इसके लिए शिक्षक की भी एक रणनीति होती है और साथ ही साथ वो रणनीति विद्यार्थियों के साथ शिक्षक शेयर करता है। तो यहाँ पर देखिए, शैक्षिक पर्यटन प्रविधि स्थानीय पर्यवेक्षण द्वारा उद्योग, भौगोलिक परिस्थिति, व्यापार, बैंक, कचहरी, राजकीय इमारतों का वास्तविक अनुभव ज्ञान प्रदान करती है। तो ये वो विषय वस्तु है जहां पर आपको घूमने के लिए ले जाया जाता है। अब यहाँ पर ध्यान में रखने वाली बात यह है कि शैक्षिक पर्यटन का आयोजन करने से पहले शिक्षक को भ्रमण के 20 से 25 दिन पहले निर्देश पत्र छात्रों को उपलब्ध करा देना चाहिए कि उनको क्या-क्या साथ में लेकर जाना है, कौन-कौन सी विषय वस्तु और किस तैयारी के साथ उनको भ्रमण पर जाना है। ठीक है, तो पर्यटन विधि में 20 से 25 दिन पहले निर्देश पत्र शिक्षक के द्वारा छात्रों को दे दिया जाना चाहिए। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य देखते हैं पर्यटन विधि के, जो एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं। तो देखिएगा, पर्यटन विधि के कुछ उपनाम हैं जो परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। हम इसे पर्यटन विधि के नाम से पढ़ रहे हैं, लेकिन यदि परीक्षा में शैक्षिक भ्रमण लिखा आ जाए तो भी आपको पर्यटन विधि की बात करनी है। क्षेत्रीय भ्रमण, सरस्वती यात्रा या फील्ड ट्रिप, ये सारे पर्यटन विधि के ही उपनाम हैं या इनके दूसरे नाम आप मान सकते हो। तो ये सारे नाम आपको ध्यान में होने चाहिए कि सरस्वती यात्रा लिख दी, कि सरस्वती यात्रा के बारे में आपको कुछ भी पूछ लिया, जैसे शिक्षक को सरस्वती यात्रा पर जाने से कितने दिन पूर्व बता देना चाहिए, तो आपको ये लगेगा कि ये सरस्वती यात्रा कौन सी आ गई, कोई सरस्वती जी के दर्शन करने के लिए यात्रा होती होगी। तो आपको ये ध्यान में रखना होगा कि पर्यटन विधि को ही सरस्वती यात्रा भी कहते हैं, फील्ड ट्रिप कहते हैं, क्षेत्रीय भ्रमण कहते हैं, शैक्षिक भ्रमण कहते हैं। ठीक है, चलिए, पर्यटन विधि की विचारधारा किसने दी? तो प्रकृतिवादियों ने दी। परीक्षा में पूछे तो आपको ध्यान रखना है, ये विचारधारा सबसे पहले प्रकृतिवादियों ने दी। इसके जनक माने जाते हैं पेस्टालॉजी। कौन माने जाते हैं? पेस्टालॉजी पर्यटन विधि के जनक माने जाते हैं। हालांकि इससे पहले भी पेस्टालॉजी ने जब इस विधि का नाम पर्यटन विधि दिया, इससे पहले भी शिक्षण कार्य में पर्यटन पर ले जाया जाता रहा है, इनका उल्लेख हमें मिलता है। लेकिन यदि परीक्षा में आपको जनक पूछे तो पेस्टालॉजी बता देना है। चलिए, सामाजिक अध्ययन की सर्वश्रेष्ठ विधि जो मैं आपको बता चुका हूं कौन सी है? पर्यटन विधि। और पर्यावरण अध्ययन की भी यही मानी जाएगी। जब जब मैं सामाजिक अध्ययन बोलूं तो आपको पर्यावरण अध्ययन भी साथ में समझना है। शिक्षा के क्षेत्र में पर्यटन का महत्व किसने बताया? पेस्टालॉजी ने बताया। सबसे प्रत्यक्ष, वास्तविक एवं अनुभव अनुभवात्मक शिक्षण सामग्री क्या है? पर्यटन या शैक्षिक भ्रमण। आप सभी को मालूम है कि हम जिन चीजों को सामने जाकर प्रत्यक्ष अनुभव करते हैं उससे अच्छी शैक्षिक सामग्री हो ही नहीं सकती। मान लीजिए आप यदि किसी स्थान के बारे में पढ़ रहे हैं तो आप उसका वास्तविक अनुभव नहीं प्राप्त कर पाएंगे, लेकिन यदि आप पर्यटन पर जाते हैं और उस स्थान को देखते हैं तो आप उसका वास्तविक अनुभव प्राप्त कर पाएंगे। तो पर्यटन सबसे महत्वपूर्ण या अनुभवात्मक शिक्षण सामग्री है।
परीक्षा में प्रश्न किसी भी प्रकार से घुमा फिरा के पूछा जा सकता है, तो आपको ये ध्यान में रखना है। पर्यटन विधि प्रत्यक्ष ज्ञान और ज्ञान इंद्रियों पर आधारित विधि है। परीक्षा में पूछ लिया जाए कि प्रत्यक्ष ज्ञान और ज्ञान इंद्रियों पर आधारित कौन सी विधि है, पर्यटन विधि है। अब प्रश्न इतना साधारण भी नहीं पूछा जाएगा कि प्रत्यक्ष ज्ञान या ज्ञानेंद्रियों पर आधारित कौन सी विधि है, हालाँकि पूछा जा सकता है, लेकिन हम इसके अलग-अलग पहलुओं पर विचार करके जरूर देखें कि प्रश्न किस प्रकार से बन सकता है। ठीक है, तो आगे मैं आपको सारी बातें बताऊंगा कि किस किस तरह से प्रश्न पुट हो सकता है, तो ध्यानपूर्वक समझते रहें। तो पर्यटन विधि प्रत्यक्ष ज्ञान और ज्ञान इंद्रियों पर आधारित है, क्योंकि हम घूमने जाते हैं तो हम प्रत्यक्ष ज्ञान करते हैं और हमारी ज्ञान इंद्रियों के द्वारा ज्ञान करते हैं, आंख के द्वारा देखते हैं, कानों के द्वारा सुनते हैं, ठीक है, और स्पर्श करके भी हम देख सकते हैं। तो इस प्रकार से प्रत्यक्ष ज्ञान और ज्ञानेंद्रियों पर आधारित विधि मानी गई है। आगे बढ़ते हैं। पर्यटन विधि कक्षा शिक्षण की एक पूरक विधि मानी जाती है, यानी कि पर्यटन विधि कक्षा शिक्षण से अलग नहीं है। परीक्षा में यदि आपको ये पूछा जाए तो ध्यान में रखना है कि इसको कक्षा शिक्षण से अलग नहीं माना गया है, ये एक तरह का कक्षा शिक्षण जो है उसकी पूरक विधि है, यानी उसमें जो कमी रह गई है कक्षा शिक्षण में, जिन चीजें जो चीजें हम कक्षा में कर ही नहीं सकते, तो उन्हीं को पूरा करने के लिए हमें भ्रमण करवा दिया जाता है सामाजिक अध्ययन या पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण के दौरान जो कमियां हैं उनका। तो पर्यटन विधि क्या है? कक्षा शिक्षण की एक पूरक विधि है और यह कक्षा शिक्षण से अलग बिल्कुल भी नहीं है, तो आप ये ध्यान रखें। कक्षा शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए पर्यटन विधि को प्रयोग में लाया जाता है। आपका जो कक्षा शिक्षण है इसी को प्रभावी बनाने के लिए, उसी को स्थायी करने के लिए आपको पर्यटन पर ले जाया जाता है, आपको घुमा के लाया जाता है। मान लीजिए किसी दुर्ग के बारे में आपको पढ़ाया गया तो आप उसे उतना अच्छा नहीं समझ पाएंगे और आपको बार-बार उसे याद करना पड़ेगा, बुक को खोल खोल के देखना पड़ेगा। लेकिन यदि वही दुर्ग आप देखने भी गए और वहां पर प्रत्येक स्थान को दिखा दिया गया, उसके बाद में आपको उस पाठ का रिवीजन कराया गया, उस दुर्ग के बारे में आपने जो जो पढ़ा था, तो आपको वो देखा हुआ दुर्ग वहां पर आपके माइंड में चलने लगेगा, आपको प्रत्येक स्थान दिखने लगेगा, उसके बारे में जो भी महत्वपूर्ण बातें बताई वो आपके दृष्टिपटल पर चलने लगेगा।
तो कक्षा शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए पर्यटन विधि को प्रयोग में लाया जाता है। पर्यटन विधि अनौपचारिक होती है, लेकिन यदि शैक्षिक भ्रमण किसी निश्चित उद्देश्य के लिए किया गया तो औपचारिक होगा। देखिए, औपचारिक और अनौपचारिक में क्या अंतर है। यहाँ पर औपचारिक पर्यटन और अनौपचारिक पर्यटन की बात कही गई है, तो आपको यह समझना है, जब हम किसी निश्चित उद्देश्य के लिए भ्रमण करते हैं, जैसे किसी विषय वस्तु को समझने के लिए यदि हम भ्रमण कर रहे हैं और वो समझ के, देख के, परख के आ गए हैं, तो वो एक औपचारिक भ्रमण होगा। लेकिन यदि हम केवल घूमने जा रहे हैं, कोई निश्चित उद्देश्य नहीं है, कहाँ कितना क्या घूमना है, कौन सी चीज़ देख के आनी है, ये अगर पहले से कंफर्म नहीं है, तो ये एक अनौपचारिक होगा। ठीक है, तो पर्यटन विधि मूल रूप से तो अनौपचारिक ही होती है, लेकिन यदि इसी विधि के अंदर हम यदि किसी निश्चित स्थान के लिए जा रहे हैं और वो देख करके वापस आ रहे हैं, तो ये एक विधि जो है ये औपचारिक हो जाती है। तो औपचारिक और अनौपचारिक के बीच का ये अंतर आप समझ गए होंगे, और यदि आप अभी भी नहीं समझे तो एक एग्जाम्पल मैं आपके सामने रखता हूं, उससे आप समझ जाएंगे। देखिए, जैसे विद्यार्थियों को जयपुर ले जाना अनौपचारिक शैक्षिक भ्रमण है, यानी कि विद्यार्थियों को ये बोला जाता है कि चलिए हम जयपुर घूम के आते हैं, तो यहाँ तक ये अनौपचारिक भ्रमण है। लेकिन यदि हम विद्यार्थियों को केवल जयपुर ताजमहल दिखाने के लिए ले जा रहे हैं तो यह शैक्षिक भ्रमण औपचारिक होगा। विद्यार्थियों को जब हम ये कहते हैं कि आइए हम जयपुर चलते हैं और ताजमहल देख कर आएंगे, हम वहां पर गए, ताजमहल देखा और वापस आ गए, तो ये औपचारिक भ्रमण हुआ। लेकिन यदि हम जयपुर गए, ताजमहल देखा और ताजमहल के साथ हमने और बहुत सारी चीजें देख ली, तो ये भ्रमण जो है ये औपचारिक नहीं रहेगा, ये अनौपचारिक हो जाएगा। तो मूल रूप से शैक्षिक भ्रमण जो है या पर्यटन या सरस्वती यात्रा या फील्ड ट्रिप जो भी है, इसके जो भी नाम मैंने बताए, ये सारे मूल रूप से तो अनौपचारिक ही होते हैं, क्योंकि हम कहीं भी घूमने जाते हैं तो हम किसी निश्चित स्थान को देखने के बजाय उसके आसपास के दो तीन स्थान और देख के आ जाते हैं, तो ये अनौपचारिक होता है। लेकिन यदि हम किसी निश्चित स्थान के लिए गए, वहां देखा और वापस आ गए, तो ये हो गया औपचारिक।
अब हम आगे चलते हैं, देखिएगा। शैक्षिक भ्रमण में शिक्षक विद्यार्थियों को समाज में ले जाता है, जहां विद्यार्थी समाज की वास्तविकता को प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं, जिससे उन्हें सामाजिक रीति रिवाजों की, परंपराओं की, संस्कृतियों की, रहन सहन की, सामाजिक धरोहरों की और सामाजिक संपत्तियों का ज्ञान होता है। तो पर्यटन विधि में ये सारे कार्य होते हैं। शिक्षक हमें समाज के बीच में ले जाता है और समाज की वास्तविकता को प्रत्यक्ष रूप से हमें दिखाते हैं कि बच्चों आइए आज हम आपको भ्रमण के लिए लेके चलते हैं, और ले गए समाज के बीच में। समाज के बीच का मीन्स हो गया कि जो भी सांस्कृतिक स्थल हैं, जो भी विरासतें हैं, वहां पर ले गए और प्रत्यक्ष दिखाया कि देखो ये है हमारी संस्कृति, ये है हमारी कला, ये है हमारी आर्ट। तो बच्चे उन चीज़ों को प्रत्यक्ष रूप में देखते हैं और वास्तविक अनुभव करते हैं, जिससे उन्हें सामाजिक रीति रिवाजों की, परंपराओं की, संस्कृतियों की, रहन सहन की, सामाजिक धरोहरों की और सामाजिक संपत्तियों का ज्ञान होता है। बच्चों को ये समझाया जाता है कि ये सामाजिक संपत्ति है, ये सामाजिक धरोहर है, इस प्रकार का हमारा रहन सहन था, इस प्रकार का अब है, संस्कृति इस प्रकार की थी, परंपराएं ये थी, रीति रिवाज ये थे। ये सारी चीजें इस भ्रमण के दौरान करवाई जाती हैं। अब देखिए भ्रमण से क्या लाभ होता है वो मैं आपको बताने वाला हूं। आपने ये नोट किया होगा कि आप किसी भी घटना को प्रत्यक्ष देखते हैं तो वह स्थायी हो जाती है, आपके मस्तिष्क में वो हमेशा के लिए स्थायी हो जाती है। कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं, जैसे कोई अच्छी फिल्म यदि आप देख के आए हैं पूरी रुचि के साथ, तो वो आपको जीवन भर याद रहेगी, उसकी पूरी घटनाओं को आप चुटकी में बयान कर देंगे, बता देंगे। लेकिन कुछ चीजें आप पढ़ते पढ़ते रह जाते हैं लेकिन आपको याद नहीं रहती। इसका एक रीजन है, और क्या है वो रीजन, साइंटिफिक रीजन है, वो मैं आपको बताऊंगा। परीक्षा में पूछा जा सकता है, ध्यान से समझ लेना है, ठीक है। त्वचा हमारी ज्ञान इंद्रियां कितना ग्रहण करती है। हम ये कहते हैं कि ये चीज याद नहीं हुई वो हो गई, इसका कारण क्या है? हमारी ज्ञान इंद्रियां कितना ग्रहण कर पाती हैं वो आपको समझना है। देखिए हमारी त्वचा जो है वो ज्ञान कैसे ग्रहण करती है? स्पर्श करके करती है, और कितना ग्रहण कर पाती है? एक प्रतिशत। यानी कोई चीज सौ प्रतिशत है तो हम उसका एक प्रतिशत ग्रहण कर सकते हैं स्पर्श करके, छू करके, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आप नहीं कर सकते। कुछ चीजें आपको सूंघ कर देखनी पड़ेगी, कुछ चीजें आपको खा कर देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ज्ञानेंद्रियों की ग्रहण की जो क्षमता होती है वो कितनी होती है? तो त्वचा की होती है एक प्रतिशत। परीक्षा में पूछा जा सकता है, ध्यान रखना है।
जिह्वा, आपकी जो जीभ होती है उसकी आ, उसका जो कार्य होता है वो क्या होता है? चखना। वो चख कर ग्रहण करती है। कितना कर सकती है चख कर? 1.25%, यानी सवा प्रतिशत आप जिसको बोल सकते हैं आम भाषा में। तो जिह्वा का कार्य चख कर होता है और वो जो ज्ञान ग्रहण करती है, ज्ञानेंद्री जो है हमारी जिह्वा, वो इसे चख कर ग्रहण करती है 1.25%। नाक जो है वो सूंघ कर ग्रहण करता है और सवा तीन प्रतिशत वो सूंघ कर ग्रहण कर सकता है, इससे ज्यादा नहीं कर सकता। अगर हम किसी चीज को कान से सुनते हैं तो 11% हम उसको ग्रहण कर पाएंगे। और यदि हम आंख से देखते हैं किसी भी वस्तु को, किसी स्थान को, तो हम उसके बारे में 83%, तिरासी प्रतिशत ग्रहण कर पाएंगे। अब आपको यहां पर यह देखना है कि जब आप कोई फिल्म देखने जाते हैं तो आपका नाक, सॉरी माफी चाहूंगा, नाक नहीं, आपका कान और आपकी आंख, ये दोनों एक ही चीज पर केंद्रित हो जाती हैं। कौन? आंख और कान। तो 11% तो ये और तिरासी प्रतिशत तो देख के और 11% सुन के, तो आपको लगभग लगभग ज्ञान तो इन्हीं दो चीजों से ग्रहण हो गया और इसीलिए आपको वो याद रह जाता है काफी लंबे समय तक। इसलिए आपको ये समझ, आप जैसे मान लो कोई पुस्तक पढ़ते हो तो पुस्तक पढ़ना केवल आप उसको पढ़ते हो, बार बार पढ़ते हो तो थोड़ा सा याद रख पाते हो। कारण क्या है कि आप वो दृश्य आंखों से नहीं देख रहे हो, आप केवल पढ़ रहे हो। तो पढ़ने से डायरेक्ट वो पूरा स्थायी नहीं होगा। अगर आप उसको साथ में देख भी रहे हो और पढ़ रहे हो, आपको कोई उसके बारे में बता रहा है और आप आंखों से देख रहे हो वो चीज, तो आपका वो ज्ञान स्थायी हो जाता है। तो ज्ञान इंद्रियों की ग्रहणशीलता आपको समझ में आ गई होगी। त्वचा स्पर्श करके 1%, जिह्वा चखकर सवा प्रतिशत, नाक सूंघ करके सवा तीन प्रतिशत, कान सुनकर के 11% ग्रहण कर सकते हैं और आंख देख करके तिरासी प्रतिशत ग्रहण कर सकती है। तो हमारे जो ज्ञानेंद्रियां हैं उनकी ग्रहणशीलता का प्रतिशत ये है। अब आपसे परीक्षा में ये प्रश्न पूछा जाए कि आप किसी विषय वस्तु को सुनते हैं तो स्थायित्व जो है, ज्ञान का स्थायित्व है, वो क्या कहता है, आप उसे कितना ग्रहण कर पाते हैं या कितना स्थायी रख पाते हैं। तो इसका स्थायित्व है 20 से 25%, यानी हम सुनकर के 20 से 25% स्थायी रख पाते हैं और हम देखकर 30 से 35% स्थायी रख पाते हैं।
और सुनकर और देखकर, यदि हम सुनते भी हैं और उस विषय वस्तु को देखते भी हैं तो हम 50 से 55% ग्रहण कर पाएंगे। और चौथी बात क्या कही गई है, यदि हम सुनते भी हैं, देखते भी हैं और साथ में हम वो कार्य करते भी हैं, सुनकर प्लस देखकर प्लस करके, यदि हम तीनों कार्य एक साथ करते हैं तो हम उसको 90% स्थायी कर पाएंगे। हमारी मेमोरी में वो स्थायी हो जाएगा 90%, क्योंकि हमें ये करना ही पड़ता है, क्योंकि ये मनुष्य का मस्तिष्क है, ये कोई कंप्यूटर नहीं है कि हम उसको कंट्रोल के साथ सेव कर दिया या कंट्रोल एस कर दिया तो सेव हो गया, परमानेंट हो गया। हालांकि कंप्यूटर भी मनुष्य का ही बनाया हुआ है, कंप्यूटर कोई मनुष्य से बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन उसमें एक मशीन है वो स्टोर कर लेती है। लेकिन मनुष्य के माइंड में स्टोर करने के लिए हमें देखकर, करके और सुनकर तीनों कार्य एक साथ करने पड़ेंगे। स्वयं करके देखो सिद्धांत होता है ना, स्वयं करके देखने का सिद्धांत, तो उसमें ज्ञान 90% स्थायी होता है। अब आपको यहां पर यह समझना है कि पर्यटन विधि के सोपान कौन-कौन से होते हैं, क्योंकि पर्यटन पर जाने से पहले हमें इसके सोपानों को ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि परीक्षा में पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए, पर्यटन विधि के मूल रूप से छह सोपान हैं, जिसमें पहला है विषय वस्तु का चयन, यानी घूमने के लिए कहाँ जाना है, कौन-कौन सी चीज़ें हमें दिखा के लानी है, हमारे विषय वस्तु की क्या मांग है, उसको ध्यान में रखकर हमें विषय वस्तु का चयन करना चाहिए। घूमने के लिए यह नहीं है कि हम जो चाहे देखकर आ गए, इसके लिए हमें अपनी पाठ्य सामग्री में जो विषय वस्तु होती है उसी से संबंधित स्थान का चयन करना होता है और उसके लिए हमें विषय वस्तु का चयन करना होता है। तो विषय से संबंधित स्थल का चयन करना दूसरा सोपान है। पहला सोपान विषय वस्तु का चयन और दूसरा उस विषय वस्तु से संबंधित स्थल का चयन कि हमें कहाँ पर घूमने जाना है, किस लेवल के बच्चे हैं और कितने एरिया में जाना है, कौन सी जगह हमें घुमा कर लाना है। उसके बाद में संसाधनों की व्यवस्था करनी होती है कि हमें घूमने के लिए कौन से संसाधन का प्रयोग करते हुए जाना है, क्या-क्या चीज़ें साथ में लेके जानी है, विद्यार्थियों को कौन सी चीज़ साथ में लेके जानी है, हम बस से जाएंगे, ट्रेन से जाएंगे या किसी गाड़ी से जाएंगे, वो सारी व्यवस्था करनी होती है। उसके बाद में हमें क्रियान्वयन, यानी हमें उस स्थान के लिए निकल पड़ना होता है और सारे कार्य हमें करने स्टार्ट कर देने होते हैं जो भी हम तय किए होते हैं। और मूल्यांकन, मूल्यांकन मीन्स आपको पर्यटन के दौरान बच्चों को सारी चीज़ें समझानी चाहिए कि उनके ये जो चीज़ें हैं जो आप दिखा रहे हैं, जो घुमा रहे हैं, उनका क्या महत्व है, उनके बारे में कौन-कौन सी खास बातें हैं, आपकी विषय वस्तु से संबंधित क्या है, वो सारी चीज़ आप विद्यार्थियों के साथ डिस्कस करते हैं और मूल्यांकन करते हैं।
ये भी देखते हैं कि बच्चों को कितना समझ में आ रहा है, कितना नहीं आ रहा। इसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? प्रतिवेदन। बच्चों के द्वारा प्रतिवेदन तैयार करवाया जाना कि वो जो घूम के आए हैं उसमें उन्होंने क्या सीखा, क्या समझा, क्या परखा, कितना उनका अधिगम हुआ और उनको कितना प्रत्यक्ष ज्ञान हुआ, कितना नहीं हुआ, उसका पूरा लेखा जोखा। ठीक है, तो ये प्रतिवेदन होता है। ये कक्षा अध्यापक को बच्चों के द्वारा दिया जाता है कि वो जब घूमने गए बच्चे तो उन्होंने किन किन स्थान पर क्या क्या अनुभव किए, क्या चीज़ नई सीखने को मिली, उनका लेखा जोखा प्रतिवेदन होता है। तो पर्यटन विधि के ये मूल रूप से सोपान, जो छह सोपान है वो माने गए हैं। विषय वस्तु का चयन, विषय से संबंधित स्थल का चयन, संसाधनों की व्यवस्था, क्रियान्वयन, मूल्यांकन और प्रतिवेदन। चलिए अब आपको एक महत्वपूर्ण चीज बताते हैं कि नेशनल काउंसिल ऑफ फ्रेमवर्क यानी कि एनसीएफ 2005 क्या कहता है। तो देखिएगा, एनसीएफ 2005 के अनुसार पर्यटन पर जाते समय तीन चीजें आपके पास अनिवार्य रूप से हो। ये बच्चों के लिए भी है और शिक्षकों के लिए भी है कि पर्यटन पर जाते समय तीन चीजें आपके पास अवश्य रूप से होनी चाहिए, खास रूप से स्टूडेंट्स के पास तो होनी ही होनी चाहिए। तो पहला है ड्राइंग पेपर, ताकि वो वहां पर जो स्ट्रक्चर देखें उसकी ड्राइंग बना सकें। दूसरा है डायरी और पेन या पेंसिल। तो ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी चाहिए। और पहली तो होगी ड्राइंग पेपर, दूसरा डायरी और तीसरा पेन या पेंसिल। और साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि चिड़ियाघर पर जाते समय जानवरों को खाना नहीं खिलाएं। यदि आप शैक्षिक भ्रमण के दौरान चिड़ियाघर पर जाते हैं तो आपको जानवरों को खाना नहीं खिलाना चाहिए, क्योंकि कुछ जानवर क्रूर प्रकृति के होते हैं और वो बच्चों, बच्चे जब उनको खाना खिलाएंगे तो हो सकता है कि वो उन पे हमला कर दें, बच्चे जख्मी हो जाएं, तो उनकी देखरेख और उनको संभालना भी शिक्षक का कर्तव्य होता है। तो बच्चे खाना नहीं खिलाएं, ये ध्यान रखें। और कीमती सामान साथ में नहीं लेकर जाएं, क्योंकि यदि आप भ्रमण के दौरान कीमती सामान साथ में लेके जाते हैं तो आप भ्रमण का लुत्फ नहीं उठा पाएंगे। आप अपने सामान की सुरक्षा करेंगे, आपको पूरी चिंता बार-बार में आपके सामान की रहेगी, तो आप भ्रमण नहीं कर पाएंगे। मान लीजिए आप कीमती जूते या चप्पल पहन के चले गए, एक साधारण सा एग्जाम्पल है, तो आप किसी मंदिर में जाएंगे तो वहां पर आपको जूते या चप्पल बाहर उतार के जाने पड़ेंगे और उस कंडीशन में आपके माइंड में वो ही चलता रहेगा कि कोई मेरे जूते या चप्पल ना उठा ले जाए।
इसलिए कोई भी इस प्रकार का कीमती सामान साथ में ना लेके जाएं जिसकी वहां पर आवश्यकता न हो। आपको घूमने जाना है, आपको भ्रमण का लुत्फ उठाना है तो आप आराम से घूमिए, ऐसी चीजें आप साथ में बिल्कुल ना लेके जाएं। तो यहाँ पर एक छोटी सी बात आपको और याद रखनी है कि भ्रमण कितने प्रकार का होता है या भ्रमण के टाइप्स कितने होते हैं। मूल रूप से यह तीन प्रकार का है। पहले प्रकार का नाम है स्थानीय या क्षेत्रीय भ्रमण। देखिए याद रखना है, बहुत आसान है, तीनों में अलग-अलग चीज़ें हैं इसलिए याद रखने में आपको आसानी होगी। एक तो होता है स्थानीय या क्षेत्रीय भ्रमण, यानी कि थोड़ी सी जगह में घूम के आना विद्यालय के आसपास के गाँव में, ठीक है, तो इसको स्थानीय या क्षेत्रीय भ्रमण कहते हैं। ये अल्पकालीन भ्रमण होता है, लघु भ्रमण होता है, छोटा भ्रमण होता है, क्योंकि इसमें जिन बच्चों को हम घुमाने ले जाते हैं वो भी छोटे होते हैं, पूर्व प्राथमिक स्तर के बच्चे होते हैं, ठीक है। तो एक से दो घंटे, तीन घंटे के आसपास इसकी अवधि रहती है। मिनिमम अवधि आप याद रखिए एक से दो घंटे। तो लघु भ्रमण में पूर्व प्राथमिक स्तर के बच्चों को भ्रमण करवाया जाता है। अल्पकालीन भ्रमण है, यानी कम समय के लिए है, लघु है, छोटा है और स्थानीय या क्षेत्रीय भ्रमण इसको कहते हैं। दूसरा जो इसका टाइप है वो है अंतर जनपदीय भ्रमण। जो अंतरजनपदीय भ्रमण है इसको सामान्य भ्रमण कहा गया है और इसका जो समय है वो औसतकालीन होता है। औसतकालीन मीन्स होता है कि एक से तीन दिन, ठीक है, यानी हाफ सप्ताह का इसमें टाइम होता है। और इसमें जो बच्चे होते हैं जिनको शिक्षक घुमाने ले जाते हैं वो होते हैं प्राथमिक या माध्यमिक स्तर के बच्चे, यानी कि यहाँ पर थोड़े बड़े बच्चे हो जाते हैं, प्राथमिक लेवल के आ जाते हैं, माध्यमिक लेवल के आ जाते हैं, यानी कि दसवीं कक्षा तक के बच्चे इसमें शामिल हो जाते हैं। तो ये सारे क्या होते हैं, अंतरजनपदीय भ्रमण में जा सकते हैं या सामान्य भ्रमण में जा सकते हैं या औसतकालीन भ्रमण में जा सकते हैं। ये तीनों इसी के नाम हैं, औसतकालीन, सामान्य या अंतरजनपदीय। कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान रखना है। लघु, अल्पकालीन या स्थानीय या क्षेत्रीय, ये सारे क्या हैं? ये भ्रमण का जो पहला प्रकार है स्थानीय या क्षेत्रीय भ्रमण, प्राथमिक, पूर्व प्राथमिक वाले बच्चों के लिए है। प्राथमिक वालों के लिए अंतरजनपदीय भ्रमण, सामान्य भ्रमण या औसतकालीन भ्रमण जिसकी अवधि होती है एक से तीन दिन की। अब चलते हैं बड़े वाले बच्चों की तरफ, उच्च प्राथमिक स्तर वाले बच्चों की तरफ, ट्वेल्थ यानी टेन प्लस टू वाले बच्चे या इसके बाद में जो बच्चे आते हैं उनको भी इस भ्रमण में ले जाया जा सकता है। अंतरराज्यीय अंतरराष्ट्रीय भ्रमण आप इसको कहेंगे। ये वृहद होता है, इसका समय दीर्घकालीन होता है, लंबा समय होता है टूर का। उच्च स्तर के बच्चे होते हैं, कम से कम एक सप्ताह का और अधिकतम तीन माह तक का ये भ्रमण हो सकता है। तो ये थे आपके भ्रमण के तीन प्रकार। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब बात करते हैं पर्यटन विधि के गुण और दोषों की। तो सबसे पहले हम इसके गुणों की बात करेंगे, ठीक है। पहला गुण, ये विधि बहुत ही रोचक है क्योंकि यहाँ पर आप वो सारी वस्तुएं प्रत्यक्ष देखते हैं जिनके बारे में आपने कभी सुना था, जिसके बारे में आपने कभी पढ़ा था, और वो चीज़ें आप उसमें तलाशने की कोशिश करते हैं कि क्या मैंने जो पढ़ा वो यहाँ पर है या नहीं है। तो ये विधि बहुत ही रोचक है। पहला गुण इसका ये है। और रुचि के साथ यदि कोई भी कार्य किया जाता है तो वो स्थायी रहता है, उससे अधिगम हो पाता है और हमारे जीवन में भी परिवर्तन होता है। बाल केंद्रित और मनोवैज्ञानिक विधि है। ये जो विधि है ये पूरी तरह से बाल केंद्रित है, क्योंकि बालकों में बहुत ही ज़्यादा उत्साह होता है घूमने का, नई नई चीज़ें देखने का, और जो मनोविज्ञान है या बाल मनोविज्ञान है उसकी दृष्टि से भी ये विधि बहुत ही उपयुक्त है। तो ये विधि क्या है, बाल केंद्रित है और मनोवैज्ञानिक है। अगला पॉइंट, सक्रिय अधिगम होता है। इस विधि में अधिगम जो होता है वो सक्रिय होता है। बच्चे इसमें रुचि के साथ चीज़ों को देखेंगे, समझेंगे, परखेंगे और अपने ज्ञान को स्थायी करेंगे। तो अधिगम जो है वो क्या है, सजीव होता है, सक्रिय होता है। वास्तविक परिस्थितियों में सीखते हैं बच्चे। जैसे हम किसी स्थान के बारे में बताते हैं कि जैसे उत्तराखंड में बर्फ गिरती है तो बच्चे कल्पना करते हैं कि वहाँ पर ऐसा ऐसा होता होगा, लेकिन जब हम उन्हें वहाँ पर घुमा रहे हैं तो वहाँ पर वो सारी चीज़ें हम वास्तव में देखते हैं कि कहाँ का कैसा वातावरण है। ठीक है, जैसे बच्चों को ये पढ़ा रहे हैं कि पहाड़ की चोटियों पर वायुदाब कम होता है, या हम बहुत सारी परिस्थितियां हैं जैसे कोई युद्ध का मैदान दिखा रहे हैं, या हम कोई दुर्ग दिखा रहे हैं, या हम और भी किसी प्रकार की जानकारी बच्चों को दे रहे हैं जो भी विषय वस्तु में आते हैं, तो उनका वास्तविक ज्ञान होता है। किसी भी चिड़ियाघर में ले जाते हैं तो पक्षी कैसे रहते हैं, पशु कैसे रहते हैं, जंगली जानवर कैसे रहते हैं, सारी चीज़ों का वास्तविक परिस्थितियों में बच्चे अध्ययन करके सीखते हैं। निरीक्षण शक्ति का विकास, यानी बच्चे क्या करते हैं, देखते हैं तो निरीक्षण भी करते हैं, वो अपने अकॉर्डिंग उसका निरीक्षण करते हैं, सही कोशिश करते हैं, तो निरीक्षण शक्ति का विकास होता है बच्चों में। प्रत्यक्ष सॉरी विषय का प्रत्यक्ष ज्ञान होता है, जो भी विषय वस्तु है उसका प्रत्यक्ष ज्ञान होता है, वास्तविक ज्ञान होता है। आनंदमय अधिगम प्राप्त होता है, निश्चित रूप से आनंदमय होता है। आपने घूमा होगा, देखा होगा कितना मजा आता है घूमते समय, तो अधिगम भी आनंदमय होगा, क्योंकि कक्षा में रुचिहीन एवं कृत्रिम वातावरण से छुटकारा मिलता है। बच्चे बंधे रहते हैं कि ये याद करो, वो याद करो, टेस्ट होगा, ये होगा, तो सभी चीज़ों से छुटकारा मिल जाता है। पढ़ने की कोई टेंशन नहीं है, आराम से घूमो, विषय वस्तु को देखो, समझो, तो अधिगम जो है वो आनंदमय हो जाता है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम घूमकर नहीं कर सकते, इसके लिए हमें वापस कक्षा में आना ही पड़ता है।
सीखा हुआ ज्ञान आनंद की वजह से पक्का हो जाता है, क्योंकि स्वाभाविक, वास्तविक व प्राकृतिक वातावरण में सीखा हुआ ज्ञान सदैव स्मरणीय रहता है, याद रहता है, जो मैं आपको बता चुका हूं। प्रकृति के प्रति आकर्षण बढ़ता है। बच्चे प्रकृति को देखते हैं तो वो उन चीज़ों को समझते हैं कि देखिए कितनी सुंदर होती है प्राकृतिक चीज़ें, क्योंकि जंगल में जाते हैं वहाँ हरियाली होती है, पहाड़ों में जाते हैं या दुर्ग देखते हैं तो वहाँ पर बहुत सारी प्राकृतिक ऐसी चीज़ें हैं जो जिनका आकर्षण देखते ही बनता है। तो प्रकृति के प्रति बच्चों का आकर्षण बढ़ता है कि हमें प्रकृति से प्रेम करना चाहिए, इन चीज़ों का रख रखाव करना चाहिए, प्रकृति से जुड़ी हुई चीज़ों को हमें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, पेड़ लगाने चाहिए, वातावरण को प्रदूषण नहीं, प्रदूषित नहीं होने देना चाहिए। राष्ट्रीय एकता की वृद्धि होती है, क्योंकि बच्चे घूमते हैं तो उसमें एकता की वृद्धि होगी ही होगी, क्योंकि देखेंगे, एकता से जुड़ी हुई चीज़ें भी देखेंगे और सांस्कृतिक विरासत, राष्ट्रीय धरोहर, ये सारी चीज़ें जब उनको समझाई जा जाएंगी तो उनमें राष्ट्रीय एकता की वृद्धि होगी। छात्रों में निरीक्षण शक्ति का विकास होता है, ये पॉइंट मैं आपको बता चुका हूं, दोबारा आ गया है, कोई बात नहीं। वास्तविक, व्यवहारिक और स्थायी ज्ञान प्राप्त होता है। ज्ञान की ग्रहणशीलता जो है वो सबसे ज्यादा होती है इस विधि में, क्योंकि इसमें सारी ज्ञान इंद्रियां अपनी वर्क करती है, क्योंकि हम स्पर्श करके देखते हैं, हम सूंघ कर देखते हैं, हम हम देख कर सीखते हैं और हम सुनते हैं। तो ज्ञान की ग्रहणशीलता सबसे ज़्यादा होती है इस विधि में। हमारी जिज्ञासा शांत हो जाती है, जो भी हमने सुना है, पढ़ा है जिसके बारे में, उसे हम प्रत्यक्ष देख रहे होते हैं तो हमारी जिज्ञासा शांत हो जाती है। मूर्त अमूर्त और ज्ञात अज्ञात सूत्र पर आधारित ये विधि होती है, ठीक है। यानी जो चीज़ें ज्ञात नहीं है वो हमें दिखाकर ज्ञात करवाई जाती हैं, और जो मूर्त है उसको मूर्त रूप में दिखाया जाता है, जो अमूर्त है उसको हमें समझाया जाता है। तो मूर्त अमूर्त जो सूत्र है, ज्ञात से ज्ञात का जो सूत्र है, उस पर आधारित ये होती है। छात्रों में नेतृत्व तथा प्रबंधन के गुणों का विकास होता है, क्योंकि जब हम घूमने जाते हैं तो छात्रों में नेतृत्व और प्रबंध करने की शक्ति का विकास होगा, क्योंकि उनको नए नए अनुभव मिलेंगे, उनको चलना भी पड़ेगा, उनको दौड़ना भी पड़ेगा, उनको देखना भी पड़ेगा, उनको समझना भी पड़ेगा, और चीज़ों को देखेंगे कि टीचर किस तरह से बच्चों को लीड कर रहा है, तो वह अपने टीचर से सीखेंगे। तो एक नेतृत्व का गुण विकास होगा, प्रबंधन के गुणों का विकास होगा, किस तरह से चीज़ों को मैनेज किया जा रहा है, कौन से स्थान पर कितने बजे और किस परिस्थितियों में जाना है, तो ये प्रबंध शक्ति का विकास बच्चों में होगा।
शैक्षिक पर्यटन विधि बाल केंद्रित तथा मनोवैज्ञानिक विधि है, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। यह छात्रों को स्थायी अनुभव एवं ज्ञान प्रदान करती है। धीमी गति से सीखने वाले बच्चों को भी पर्याप्त अधिगम प्राप्त हो जाता है। जो बच्चे कक्षा शिक्षण में धीमी गति से सीखते हैं वो भी प्रत्यक्ष देख करके पर्याप्त अधिगम कर पाते हैं। छात्रों में मेल मिलाप, सामूहिक भावनाएं, सहयोग, समन्वय की भावनाओं का विकास होता है। बहुत गुण पढ़ लिए पर्यटन विधि के, लेकिन इस विधि में कुछ दोष तो हैं और उन दोषों को हम यहाँ पर समझेंगे, उनको एक्सपोज करेंगे। चलिए, तो दोष क्या क्या है आपको समझना है, परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो सबसे बड़ा दोष, यह बहुत खर्चीली विधि है। यह बहुत खर्चीली विधि है। आपको पता है घूमने जाते हैं तो कितना खर्च होता है और प्रत्येक बच्चा वो खर्च वहन नहीं कर सकता। और दूसरी सबसे बड़ी इसकी कमजोरी है कि इसमें समय भी बहुत लगता है, जिससे कक्षा का जो कार्य है शिक्षण का वो बाधित होता है। समय, मेहनत और धन तीनों ही अधिक चाहिए। ये सबसे बड़ी मेन कमजोरी है या इसका दोष जो है वो है। अन्य विषय का शिक्षण कार्य बाधित होता है। आर्थिक रूप से कमजोर और विकलांग बच्चों के लिए अनुपयुक्त है। आर्थिक रूप से कमजोर बच्चे हैं वो भ्रमण पर जाने का जो रुपए पैसा लगता है वो वहन नहीं कर पाएंगे, इसलिए वो जा नहीं पाएंगे, तो उनके लिए उपयुक्त नहीं है। विकलांग बच्चों के लिए अनुपयुक्त है, जो भी दिव्यांग बच्चे हैं वो नहीं जा पाएंगे। घटना और दुर्घटना की संभावना होती है। मान लीजिए आप चिड़ियाघर में किसी जानवर को खाना खिला रहे हैं तो उस जानवर ने आप बच्चे का हाथ पकड़ लिया तो दुर्गा-, दुर्घटना घट सकती है, गाड़ी पलट सकती है, बच्चा गिर सकता है। इस तरह की दुर्घटनाओं की संभावना रहती है। भ्रमण का उद्देश्य जो है वो शिक्षा न होकर मनोरंजन रह जाता है। कई बार यह होता है कि भ्रमण का जो उद्देश्य है वो शिक्षा न रहकर मनोरंजन हो जाता है, क्योंकि अनौपचारिक भ्रमण में यही होता है। अनुशासनहीनता की समस्या भी होती है। कई बार बच्चे हैं वो अनुशासनहीनता भी कर सकते हैं, क्योंकि शिक्षक प्रत्येक स्थान पर प्रत्येक जगह है उनके साथ रहने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन बच्चे आखिर बच्चे हैं, वो टोली बनाकर किधर निकल जाते हैं, कूद जाते हैं, उछल जाते हैं, अनुशासनहीनता करते हैं, तो ये भी एक समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो ये इस विधि का दोष है। सो my dear friends, मेरे प्यारे प्यारे मित्रों, ये थी आपकी पर्यटन विधि। उम्मीद करता हूँ ये विधि आपको जरूर समझ में आई होगी। अगर आपको समझ आई है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और यदि आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको निश्चित रूप से करूंगा। और मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।